Hello Dosto, Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित प्रयोगशाला सहायक यानी कि lab assistant भर्ती परीक्षा 2022 के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार प्रथम पेपर के लिए मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज शुरू की गई थी, जिसमें अपने 14 मॉडल पेपर हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। अगर आपने पिछले चौदह मॉडल पेपर अगर नहीं देखे हैं तो दोस्तों आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा प्रयोगशाला सहायक मॉडल पेपर के नाम से वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाकर पिछले चौदह मॉडल पेपरों का टेस्ट है वो अवश्य दें। आज अपन पंद्रह नंबर का मॉडल पेपर देखेंगे और हूबहू आपको ऐसा ही पेपर है वो परीक्षा में आ, मिलेगा। दोस्तों सौ प्रश्न में से कम से कम आपके अस्सी प्रश्न हैं वो फर्स्ट पेपर में सही होने ही चाहिए। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना इसमें पहला प्रश्न। देखिए, नौलखा दरवाजा निम्नलिखित में से राजस्थान के किस किले का भाग है? बताइए, नौलखा दरवाजा निम्नलिखित में से राजस्थान के किस किले का भाग है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ये रणथंभौर के किले का भाग है। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, रणथंभौर के किले का क्या है, भाग है। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें सेकंड नंबर का प्रश्न है, धानवन दुर्ग किसके बीच स्थित है? धानवन दुर्ग किसके बीच स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है रेगिस्तान के बीच स्थित है दोस्तों ये धानवन दुर्ग। राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है। दोस्तों ऐसे दुर्ग जिसका निर्माण रेगिस्तान में हो और उसके चारों ओर रेत के मैदान या टीले हों उसे दोस्तों धानवर्ग दुर्ग, धानवन दुर्ग कहते हैं। जैसे कि जैसलमेर दुर्ग है, ये धानवन दुर्ग की श्रेणी में आता है। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए तीन नंबर का प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सा आभूषण कान पर पहना जाता है? दोस्तों कौन सा आभूषण कान पर पहना जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए टोटी। टोटी जो आभूषण है ये दोस्तों राजस्थान में महिलाओं द्वारा कान में पहने जाने वाला आभूषण है। राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। चार नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से स्थल को धूलकोट भी कहा जाता है? कौन से स्थल को धूलकोट भी कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों आहड़। आहड़ को धूलकोट भी कहा जाता है दोस्तों। यहाँ पर बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, आहड़ को धूलकोट भी कहते हैं। ठीक है, आगे देखिए पांच नंबर का प्रश्न है, पृथ्वीराज विजय के लेखक थे। पृथ्वीराज विजय के लेखक कौन थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों पृथ्वीराज विजय के लेखक थे जयानक भट्ट। कौन थे? जयानक भट्ट। राइट आंसर हो जाएगा इसमें यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए मोरिजा बानोला खनन जो क्षेत्र है ये किसके लिए प्रसिद्ध है? मोरिजा बानोला खनन क्षेत्र है किसके लिए प्रसिद्ध है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ये लोहे अयस्क खनन के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ पर बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर है हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है। ठीक है, आगे देखिए सात नंबर का प्रश्न है, जयपुर से आगरा राष्ट्रीय राजमार्ग ग्यारह का नया नंबर क्या है? जयपुर से आगरा राष्ट्रीय राजमार्ग ग्यारह का नया नंबर क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों एन एच इक्कीस। एन एच इक्कीस है ये दोस्तों राष्ट्रीय राजमार्ग ग्यारह का नया नंबर है, याद रखना। राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही। ठीक है, आगे देखिए आठ नंबर का प्रश्न है, राजस्थान राज्य की सीमा को स्पर्श करने वाले भारतीय राज्यों की संख्या है। दोस्तों राजस्थान से कितने राज्यों की सीमा लगती है? तो दोस्तों पांच राज्यों की सीमा लगती है राजस्थान से। देखिए कौन कौन से हैं, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और गुजरात। ठीक है, इन पांच राज्यों की सीमा लगती है राजस्थान से। तो यहाँ पर अपना इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए इसमें निम्नलिखित में से कौन सी झीलें सिंचाई के काम में ली जाती है? दोस्तों कौन सी झीलें सिंचाई के काम में ली जाती है वो अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है। दोस्तों देखिए इसमें सिंचाई के काम में दोस्तों जयसमंद और राजसमंद जिले हैं, जयसमंद और राजसमंद जिले हैं ये दोस्तों सिंचाई में काम में ली जाने वाली झीलें हैं। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। ठीक है, आगे देखिए इसमें दस नंबर का प्रश्न है, शुष्क सागवान वन राजस्थान के निम्नलिखित में से किस जिले में पाए जाते हैं? शुष्क सागवान वन राजस्थान के निम्नलिखित में से किस जिले में पाए जाते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ये बांसवाड़ा में पाए जाते हैं दोस्तों शुष्क सागवान वन। यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, शुष्क सागवान वन बांसवाड़ा जिले में पाए जाते हैं। ठीक है, आगे देखिए ग्यारह नंबर का प्रश्न है, देखिए यहाँ पर राम सेकास्म और स्फटिक नामक पाषाणकालीन उपकरण प्राप्त है। राम सेकास्म और स्फटिक नामक पाषाणकालीन उपकरण प्राप्त है। तो दोस्तों ये प्राप्त है आहड़ से प्राप्त है दोस्तों, ये राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है। आहड़ जिसका प्राचीन नाम ताम्रवती नगरी था। ठीक है, इस यानी कि आहड़ सभ्यता की जो खोज है वो दोस्तों सर्वप्रथम उन्नीस सौ तिरपन में पंडित अक्षय कीर्ति व्यास ने की थी। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन सही। देखिए कौन सा कोट सुमेलित नहीं है वो अपने को यहाँ पर बताना है, एक तरफ लेखक है दूसरी तरफ है रचना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे देखिए लेखक सदाशिव, यहाँ पर अमर काव्य वंशावली, ये दोस्तों इसमें क्या दे रखा है, गलत दे रखा है। दोस्तों अमर काव्य वंशावली के जो लेखक हैं वो है दोस्तों रणछोड़ भट्ट। कौन थे? रणछोड़ भट्ट। यहाँ पे सदाशिव दे रखा है जो कि गलत दे रखा है और यही अपना राइट आंसर हो जाएगा। जगजीवन है, इन्होंने अजितोदय लिखा, नयन चंद्र सूरी ने हमीर महाकाव्य लिखा, करमचंद ने दोस्तों वंशोत्कीर्तम काव्यम लिखा। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। देखिए टेस्ट आपको पूरा देना है तभी आपको अपना स्कोर पता लगेगा और तैयारी कितनी है।
ठीक है, देखिए डिंगोली क्या है बताइए दोस्तों, ये डिंगोली क्या है? तो ये स्त्रियों का एक व्रत है, ठीक है, तो उस व्रत को कहते हैं दोस्तों। ये राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए चौदह नंबर का प्रश्न है, राव जैतसी छंद के रचयिता हैं। राव जैतसी छंद के रचयिता कौन है? तो दोस्तों वो है बिट्ठू सुजा। कौन है? बिट्ठू सुजा ने राव जैतसी छंद नामक ग्रंथ लिखा था। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए प्रताप सिंह बारहठ को किस षड्यंत्र केस के तहत जेल भेजा गया? प्रताप सिंह बारहठ को किस षड्यंत्र केस के तहत जेल भेजा गया? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बनारस षड्यंत्र। बनारस षड्यंत्र केस के तहत जेल भेजा गया। यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर है हो जाएगा। आगे देखिए सोलह नंबर का प्रश्न है, परोपकारिणी सभा की स्थापना हुई। परोपकारिणी सभा की स्थापना हुई तो दोस्तों ये हुई अठारह सौ तिरासी ईस्वी में। अठारह सौ तिरासी ईस्वी में परोपकारिणी सभा की जो स्थापना है वो हुई थी दोस्तों, याद रखना। यहाँ पर बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर है। इसका गठन है वो उदयपुर में किया गया था सत्ताईस फरवरी अठारह सौ तिरासी को, ठीक है। आगे देखिए सत्रह नंबर का प्रश्न है, बीकानेर राज्य की ओर से मार्च 1818 में अंग्रेजों के साथ सहायक संधि पर हस्ताक्षर किसने किए? बीकानेर राज्य की ओर से मार्च 1818 में अंग्रेजों के साथ सहायक संधि पर हस्ताक्षर किसने किए? इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों ये किए थे किसने? तो ये काशीनाथ ओझा ने किए थे दोस्तों, ठीक है, याद रखना दोस्तों। नौ मार्च 1818 को बीकानेर नरेश महाराजा सूरत सिंह की ओर से काशीनाथ ओझा एवं गवर्नर जनरल की ओर से दोस्तों ये हस्ताक्षर किए गए थे। राइट आंसर हो जाएगा इसमें काशीनाथ ओझा, बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए यहाँ पे 18 नंबर का प्रश्न है, देखिए पंकक यानी कि सलरी राजस्थान के किन जिलों में पारिस्थितिकी तथा भूमि की उर्वरा शक्ति दोनों को अपूर्णीय क्षति पहुंचा रही है, बताइए। इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें ये राजसमंद और उदयपुर को। यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर है हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है दोस्तों। देखिए मार्बल खुदाई के बाद प्रसंस्करण हेतु तो मार्बल को आवश्यक रूप से दोस्तों मोटाई में काटा जाता है और इस प्रक्रिया को यानी कि इस प्रक्रिया में जो अपशिष्ट निकलता है उसमें अधिकतम मात्रा में पानी होता है जिसे पंकक यानी कि स्लरी कहते हैं। तो यहाँ पर अपना इसमें right answer A number option सही। उन्नीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, राजस्थान में बालिकाओं के लिए जय कन्या विद्यालय उन्नीस सौ बत्तीस किसने स्थापित किया? राजस्थान में बालिकाओं के लिए जय कन्या विद्यालय उन्नीस सौ बत्तीस किसने स्थापित किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जयनारायण व्यास। यहाँ पर सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, जयनारायण व्यास। आगे देखिए, महाराजा तख्त सिंह जो मारवाड़ के थे शासक, ठीक है, महाराजा तख्त सिंह के राज्याभिषेक के उत्सव में कौन सा पॉलिटिकल एजेंट सम्मिलित हुआ? तो कौन सा पॉलिटिकल एजेंट सम्मिलित हुआ? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है जॉन लुडलो। जॉन लुडलो है ये दोस्तों सम्मिलित हुआ था, ठीक है, महाराजा तख्त सिंह के राज्याभिषेक के समय। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, इसमें कौन सा कोट सुमेलित नहीं है? एक तरफ रियासत है, दूसरी तरफ शासक है। अपने को यहाँ पर बताना है कि दोस्तों कौन से रियासत का कौन सा शासक नहीं है वो बताना है, ठीक है। देखिए दोस्तों, इसमें झालावाड़ सुमेर सिंह, ये गलत हो जाएगा दोस्तों। देखिए झालावाड़ का जो शासक है वो सुमेर सिंह यहाँ पर गलत दे रखा है, आप सभी को पता होना चाहिए। देखिए कोटा के शासक राम सिंह के समय वहाँ का दीवान है वो झाला मदन सिंह था, ठीक है, जिसको अपन झाला जालिम सिंह का पुत्र बोलते हैं, ठीक है। इन्होंने दोस्तों 1838 ईस्वी में अलग झालावाड़ रियासत की स्थापना की थी, ठीक है। किसने? झाला मदन सिंह ने, ठीक है। तो यहाँ पर सुमेर सिंह है वो गलत दे रखा है दोस्तों। सिरोही की जो स्थापना है वो दोस्तों अजय अभय सिंह ने की थी, करौली की स्थापना गणेश गणेश पाल ने की थी और अलवर की स्थापना दोस्तों तेज सिंह ने की थी। यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक नंबर का जो ऑप्शन है वो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, राजस्थान का क्षेत्रफल भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? राजस्थान का क्षेत्रफल भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें दस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत है। यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तेईस नंबर का प्रश्न है, राजस्थान में कौन सा भू क्षेत्र बीहड़ स्थलाकृति के लिए संपूर्ण भारत में जाना जाता है? दोस्तों राजस्थान में कौन सा भू क्षेत्र बीहड़ स्थलाकृति के लिए संपूर्ण भारत में जाना जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है चंबल बेसिन। यहाँ पर बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, चंबल बेसिन। चौबीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, राजस्थान में काले हिरण के लिए प्रसिद्ध अभ्यारण्य कौन सा है? काले हिरण के लिए प्रसिद्ध अभ्यारण्य कौन सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है ताल छापर अभ्यारण्य है, ये काले हिरण के लिए प्रसिद्ध है। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। पच्चीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, चांद बावड़ी कहाँ पर है? तो दोस्तों चांद बावड़ी ये तो सभी को पता है, आभानेरी दौसा में है। कहाँ पर है? आभानेरी में है, ठीक है। आभानेरी कहाँ है? दौसा में। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, दादू और उनके शिष्यों की रचनाएं अधिकतर किस भाषा में पाई जाती है? दादू और उनके शिष्यों की रचनाएं अधिकतर किस भाषा में पाई जाती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ढूंढानी भाषा में पाई जाती है। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, ढूंढानी भाषा में। सत्ताईस नंबर का प्रश्न है, राजस्थानी ऊंट का वैज्ञानिक नाम है। दोस्तों राजस्थानी ऊंट का वैज्ञानिक नाम है वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों केमेलस ड्रोमेडेरियस, ठीक है, केमेलस ड्रोमेडेरियस ये दोस्तों ऊंट का वैज्ञानिक नाम है। राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही।
अट्ठाईस नंबर का प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो कौन सा युग्म इसमें सही सुमेलित नहीं है वो अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है। देखिए दोस्तों यहाँ पर डूंगरपुर बाणगंगा मोरेल, ठीक है, डूंगरपुर बाणगंगा मोरेल, ये दोस्तों इसमें गलत दे रखा है, ठीक है। यहाँ पर देखिए दोस्तों करौली में गंभीरी, उदयपुर में दोस्तों बनास बेडच, अलवर साबी रूपारेल। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों इसमें अलवर के अंदर साबी रूपारेल नदी है वो बहती है। उदयपुर में दोस्तों बेडच, सोम, जाखम, साबरमती, गोमती, ठीक है। करौली में चंबल, गंभीरी और जयपुर में दोस्तों बाणगंगा, मोरेल, मासी, यहाँ पर डूंगरपुर है वो गलत दे रखा है इसमें, तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, बाकी सारे सही हैं इसमें। आगे देखिए निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। दोस्तों एक तरफ है यहाँ पर स्थानीय नाम है और दूसरी तरफ क्षेत्र दे रखा है। दोस्तों यहाँ पर देखिए ये तो अपने क्या हो गया, क्षेत्र हो गया, और ये हो गया दोस्तों स्थानीय नाम। तो यहाँ पर देखिए डूंगरपुर, बांसवाड़ा एवं प्रतापगढ़ क्षेत्र को किस नाम से जानते हैं? दोस्तों इसको बताइए किस नाम से जानते हैं? इसको वागड़ के नाम से जानते हैं दोस्तों, ठीक है, यानी कि पहले का तीन। आगे देखिए डूंगरपुर, पूर्वी सिरोही एवं उदयपुर जिलों को, यानी कि उदयपुर जिले का जो अरावली पर्वतीय क्षेत्र है उसको किस नाम से जानते हैं? दोस्तों उसको भोमट के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? भोमट के नाम से जानते हैं, ठीक है। और देखिए दोस्तों अपना इसमें देखिए आबू पर्वत खंड को दोस्तों, आबू पर्वत खंड को अर्बुद के नाम से जानते हैं और कोटा बूंदी बारा क्षेत्र को दोस्तों ये तो सभी को पता होगा हाड़ौती के नाम से इसको जानते हैं। यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा तीन एक चार दो, तीन एक चार दो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा तीन एक चार दो, इसका बिल्कुल सही उत्तर कर लेना, ठीक है। आगे देखिए चैम्बर ऑफ प्रिंसेज का प्रथम चांसलर कौन था? चैम्बर ऑफ प्रिंसेज का प्रथम चांसलर कौन था? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों गंगा सिंह। यहाँ पर डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा गंगा सिंह, ठीक है। इकतीस नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी घटना को महात्मा गांधी ने डायर के करते से दुगनी विभत्स कांड बताया? निम्नलिखित में से कौन सी घटना को महात्मा गांधी ने डायर के कृत्य से दुगनी विभत्स कांड बताया? बताइए, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये तो सभी को पता होगा दोस्तों, इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा नीमूचना घटना, मई 1925 की जो घटना है उसको दोस्तों महात्मा गांधी ने डायर के करते से भी दुगनी विभत्स बताया कांड बताया। यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए बत्तीस नंबर का प्रश्न है, क्षेत्रफल में राजस्थान का जैसलमेर जिला धौलपुर जिले से कितना बड़ा है? तो दोस्तों ये बड़ा है कितना, बारह पॉइंट छियासठ गुना बड़ा है। राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही, ठीक है।
तैंतीस नंबर प्रश्न है, अरावली की निम्नलिखित पर्वत चोटियों को उनकी ऊंचाई के अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। अरावली की निम्नलिखित पर्वत चोटियों को उनकी ऊंचाई के अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जरगा, अचलगढ़, कुंभलगढ़, रघुनाथगढ़। जरगा, अचलगढ़, कुंभलगढ़, रघुनाथगढ़। यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर है हो जाएगा। ये क्रम है। जरगा की ऊंचाई आप सभी को पता है चौदह सौ इकतीस मीटर है। अचलगढ़ की ऊंचाई है वो 1380 मीटर है, कुंभलगढ़ की ऊंचाई 1224 मीटर है और रघुनाथगढ़ की ऊंचाई 1055 मीटर है। ठीक है, यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखें, निम्नलिखित में से कौन सा पठार अरावली पर्वत से संबंध नहीं है? बताइए कौन सा पठार अरावली पर्वत से संबंधित नहीं है? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है बघेलखंड का पठार है, ये अरावली पर्वत से संबंध नहीं है। यहाँ पर सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही। पैंतीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए, वह नदी जो राजस्थान में दक्षिण से प्रवेश करने के उपरांत पश्चिम की ओर बहती हुई पुनः दक्षिण की ओर मुड़ जाती है। वह नदी जो राजस्थान में दक्षिण से प्रवेश करने के उपरांत पश्चिम की ओर बहती हुई पुनः दक्षिण की ओर मुड़ जाती है, उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं दोस्तों माही। यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, माही नदी। ठीक है, आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? तो कौन सा युग्म सही सुमेलित है वो अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है। देखिए, चंबल परियोजना है, ये राजस्थान उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है, बिल्कुल सही है दोस्तों। ठीक है, नर्मदा परियोजना है, ये राजस्थान उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। ठीक है, कौन सा इसमें सही सुमेलित है, ये सॉरी यहाँ पर देखिए सही सुमेलित बताना है। ठीक है, चंबल परियोजना राजस्थान मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना है, ये उत्तर प्रदेश इसमें गलत दे रखा है। नर्मदा परियोजना राजस्थान उत्तर प्रदेश, ये भी दोस्तों इसमें गलत दे रखा है। आप सभी को पता भी होगा दोस्तों, जो नर्मदा परियोजना है ये दोस्तों राजस्थान गुजरात की संयुक्त परियोजना है। ठीक है, और महाराष्ट्र भी इसमें सम्मिलित होता है। यहाँ पर देखिए माही बजाज सागर परियोजना राजस्थान मध्य प्रदेश, ये गलत हो जाएगा, राजस्थान और गुजरात की संयुक्त परियोजना है ये। ठीक है, व्यास परियोजना राजस्थान हरियाणा, ये बिल्कुल सही है दोस्तों इसमें, और यही अपना राइट आंसर हो जाएगा, डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, कोपेन द्वारा प्रस्तुत जलवायु प्रदेशों में से राजस्थान में कौन सा सुमेलित नहीं है? कोपेन द्वारा प्रस्तुत जलवायु प्रदेशों में से राजस्थान में कौन सा सुमेलित नहीं है, वो अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए इसमें ए डब्ल्यू राजस्थान का दक्षिणी भाग, ए डब्ल्यू राजस्थान का दक्षिणी भाग, ठीक है, सी डब्ल्यू जी राजस्थान का उत्तरी भाग, ये गलत हो जाएगा दोस्तों। इसमें सी डब्ल्यू जी है ये उप आर्द्र प्रदेश कहलाता है और इसमें अरावली के दक्षिणी पूर्वी जिले शामिल होते हैं, तो यहाँ पर उत्तरी भाग है वो गलत दे रखा है और यही अपना क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। बाकी बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू शुष्क मरुस्थल, बी एस एच डब्ल्यू अर्ध शुष्क मरुस्थल, ठीक है, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, संरचनात्मक दृष्टि से राजस्थान के भौतिक स्वरूप भारत के निम्नलिखित में से किन उच्चावच प्रदेशों का हिस्सा है? संरचनात्मक दृष्टि से राजस्थान के भौतिक स्वरूप भारत के निम्नलिखित में से किन उच्चावच प्रदेशों का हिस्सा है? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों उत्तरी वृहत मैदान प्रायद्वीपीय पठार। यहाँ पर अपना इसमें ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, पश्चिमी राजस्थान की मिट्टी अम्लीय और क्षारीय तत्वों से संसिक्त कैसे हो जाती है? पश्चिमी राजस्थान की मिट्टी अम्लीय और क्षारीय तत्वों से संसिक्त कैसे हो जाती है? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है अपना इसमें देखिए मिट्टी की निचली सतह से ऊपर की ओर केशिकाओं द्वारा जल रिसाव से, ये अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चालीस नंबर का प्रश्न है, राजस्थान में फ्लोरोसिस की समस्या से पीड़ित कुबड़पट्टी क्षेत्र कहाँ स्थित है? राजस्थान में फ्लोरोसिस की समस्या से पीड़ित कुबड़पट्टी क्षेत्र कहाँ स्थित है? अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें नागौर अजमेर। यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा नागौर अजमेर। आगे देखिए इकतालीस नंबर का प्रश्न है, यहाँ पर देखिए सूची फर्स्ट में राजस्थान के क्षेत्र दे रखे हैं और सूची सेकंड में पशु नस्लें दे रखी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों इसमें देखिए उत्तर पश्चिमी राजस्थान में बताइए दोस्तों उत्तर पश्चिमी राजस्थान में कौन सी नस्ल पाई जाती है गाय की? तो दोस्तों ये राठी, राठी नस्ल पाई जाती है दोस्तों, ठीक है, उत्तर पश्चिमी राजस्थान में। दक्षिण पश्चिमी राजस्थान में दोस्तों कांकरेज नस्ल है और पश्चिमी राजस्थान में थार पारकर और दक्षिणी पूर्व मध्यवर्ती राजस्थान में गिर गाय पाई जाती है। यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए बी सी डी, यानी कि इसमें चारों ही क्या है बिल्कुल सत्य है, तो इसमें राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, सारे के सारे इसमें सही सुमेलित है। आगे देखिए राजस्थान में मरुस्थलीकरण का मूल कारण क्या है? राजस्थान में मरुस्थलीकरण का मूल कारण क्या है? तो वो है दोस्तों वर्षा की न्यूनता, वर्षा की न्यूनता। यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए राजस्थान में अमेरिकन कपास का उत्पादन किन जिलों में होता है? राजस्थान में अमेरिकन कपास का उत्पादन किन जिलों में होता है? राइट आंसर हो जाएगा वो है बांसवाड़ा, हनुमानगढ़, श्री गंगानगर। बांसवाड़ा, हनुमानगढ़, श्री गंगानगर में अमेरिकन कपास का उत्पादन होता है। यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए राजस्थान का खनिज उत्पादन में योगदान के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? राजस्थान का खनिज उत्पादन में योगदान के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? वो यहाँ पर अपने को क्या करना है, बताना है। दोस्तों यहाँ पर देखिए असत्य कथन बताना है। राजस्थान भारत का शत प्रतिशत वोलेस्टोनाइट उत्पन्न करता है, बिल्कुल सही है। राजस्थान भारत का छियानवे प्रतिशत फ्लोराइड उत्पन्न करता है, बिल्कुल सही है। तीसरा देखिए राजस्थान भारत का पिचहत्तर प्रतिशत रॉक फास्फेट उत्पन्न करता है, बिल्कुल सही है। चौथा देखिए इसमें राजस्थान भारत का नब्बे प्रतिशत जास्पर उत्पन्न करता है, ये गलत हो जाएगा दोस्तों। देखिए यहाँ पर सौ प्रतिशत, नब्बे नहीं सौ प्रतिशत राजस्थान भारत का 100% जास्पर उत्पादन करता है। 90% यहाँ पे गलत दे रखा है, यहाँ पर अपना इसमें डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ये अपना असत्य कथन है। आगे देखिए, राष्ट्रीय मरु उद्यान राजस्थान को किस नाम से जाना जाता है? राष्ट्रीय मरु उद्यान राजस्थान को किस नाम से जाना जाता है? राइट आंसर हो जाएगा वो है इसको जीवाश्म पार्क के नाम से जाना जाता है। इसका बिल्कुल सही उत्तर बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही, जीवाश्म पार्क के नाम से। आगे देखिए, किलो के निम्नलिखित जोड़ों में से किसे तारागढ़ किलो के नाम से जाना जाता है? किलो के निम्नलिखित जोड़ों में से किसे तारागढ़ किलो के नाम से जाना जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें बूंदी और अजयमेरू दुर्ग। बूंदी और अजयमेरू दुर्ग है ये दोस्तों तारागढ़ किलो के उपनाम से जाना जाता है। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सैंतालीस नंबर का प्रश्न है, भारत में राष्ट्रीय शुष्क बागवानी अनुसंधान केंद्र अवस्थित है। भारत में राष्ट्रीय शुष्क बागवानी अनुसंधान केंद्र स्थित है, अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बीकानेर। यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा बीकानेर। आगे देखिए अड़तालीस नंबर का प्रश्न है, राजस्थान के कौन से जिले आर्द्र दक्षिणी पूर्वी मैदान कृषि जलवायु प्रदेश के अंतर्गत आते हैं? राजस्थान के कौन से जिले आर्द्र दक्षिणी पूर्वी मैदान कृषि जलवायु प्रदेश के अंतर्गत आते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़ तथा सवाई माधोपुर। यहाँ पर डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, एक शासक एवं संत पीपा किस स्थान से संबंधित थे? दोस्तों एक शासक एवं संत पीपा किस स्थान से संबंधित थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों गागरोन झालावाड़ से। यहाँ पर डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों राजस्थान में भक्ति आंदोलन के प्रारंभकर्ता संत पीपा का जन्म गागरोन झालावाड़ में हुआ था, ठीक है, याद रखना, इसमें इसका सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, बीकानेर के महाराजा राय सिंह गद्दी पर कब बैठे थे? दोस्तों बीकानेर के महाराजा राय सिंह गद्दी पर बैठे थे पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में, ठीक है दोस्तों ये राव कल्याणमल के पुत्र थे, ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर पंद्रह सौ चौहत्तर में। आगे देखिए, कावड़ कला किस वस्तु से संबंधित है? दोस्तों कावड़ कला किस वस्तु से संबंधित है? तो दोस्तों कावड़ किसकी बनी होती है? लकड़ी की बनी होती है। राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा लकड़ी की। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा दुर्ग धानवन दुर्ग की श्रेणी में रखा जाता है? कौन सा दुर्ग धानवन दुर्ग की श्रेणी में रखा जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें सोनारगढ़ जैसलमेर। सोनारगढ़ जैसलमेर सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये धानवन धानवन दुर्ग की श्रेणी में रखा जाता है, ठीक है। आगे देखिए तिरपन नंबर का प्रश्न है, मेडिफेस्ट 2022 प्रदर्शनी का आयोजन किस शहर में किया गया? मेडिफेस्ट 2022 प्रदर्शनी का आयोजन किस शहर में किया गया? इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों ये जयपुर शहर में किया गया। यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए चौवन नंबर का प्रश्न है, निम्न में से कौन सी फ्लाइट स्वदेशी नेविगेशन वायुयान संचालक मी प्रणाली गगन का उपयोग करके विमान की लैंडिंग कराने वाली देश की पहली एयरलाइन बन गई है? तो दोस्तों देश की पहली एयरलाइन वो कौन सी बन गई है वो अपने को बताना है।
बहुत ही अच्छा प्रश्न है, निम्न में से कौन सी फ्लाइट स्वदेशी नेविगेशन यानी कि गगन, यानी कि दोस्तों वायुयान संचालन प्रणाली गगन का उपयोग करके विमान की लैंडिंग कराने वाली देश की पहली एयरलाइन कौन सी बन गई है? तो वो है दोस्तों इंडिगो बन गई है। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर इंडिगो। आगे देखिए, वेली कृष्ण रुक्मणीरी किस भाषा का ग्रंथ है? वेली कृष्ण रुक्मणीरी किस भाषा का ग्रंथ है? तो ये ग्रंथ है दोस्तों उत्तरी मारवाड़ी का ये ग्रंथ है। राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए, इसमें निम्न में से किस महाद्वीप को महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है? बताइए, निम्न में से किस महाद्वीप को महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों एशिया महाद्वीप को दोस्तों महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को विज्ञान के लिए समर्पित महाद्वीप कहा जाता है? निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को विज्ञान के लिए समर्पित महाद्वीप कहा जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें अटलांटिका महाद्वीप को दोस्तों विज्ञान के लिए समर्पित महाद्वीप कहा जाता है। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, जिन ज्वालामुखियों में लावा, गैस आदि के रूप में विखंडित पदार्थ सदैव निकलता निकला करते हैं उन्हें कहा जाता है। जिन ज्वालामुखियों में लावा, गैस आदि के रूप में विखंडित पदार्थ सदैव निकला है यानी कि निकला करते हैं उन्हें कहा जाता है, उन्हें क्या कहा जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों उन्हें कहा जाता है सक्रिय ज्वालामुखी। यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, सक्रिय ज्वालामुखी। आगे देखिए, कौन सा ज्वालामुखी भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहलाता है? कौन सा ज्वालामुखी भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहलाता है? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तो वो है स्ट्राम्बोली। यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, स्ट्राम्बोली। ठीक है, आगे देखिए, फ्रांस के इतिहास में पहला लिखित संविधान किस वर्ष बनकर तैयार हुआ? फ्रांस के इतिहास में पहला लिखित संविधान किस वर्ष बनकर तैयार हुआ? इसका राइट आंसर हो जाएगा ये दोस्तों सत्रह सौ इक्यानवे में बनकर तैयार हुआ। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही, सत्रह सौ इक्यानवे में बनकर तैयार हुआ। आगे देखिए, रिएक्टर स्केल का आविष्कार भूभौतिक शास्त्री चार्ल्स रिएक्टर द्वारा किस वर्ष किया गया? रिएक्टर स्केल का आविष्कार भूभौतिक शास्त्री चार्ल्स रिएक्टर द्वारा किस वर्ष किया गया? इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें उन्नीस सौ पैंतीस में किया गया। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उन्नीस सौ पैंतीस में है। आगे देखिए, औद्योगिक प्रदेशों में निवास करने वाली अधिकांश जनसंख्या किस प्रकार के क्रियाकलापों में संलग्न रहती है? औद्योगिक प्रदेशों में निवास करने वाली अधिकांश जनसंख्या किस प्रकार के क्रियाकलापों में संलग्न रहती है? अपना इसमें सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों विनिर्माण कार्य। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, विनिर्माण कार्य। नेक्स्ट तिरसठ नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अपने को बताना है कि कौन सा कथन है वो इसमें सत्य है। ठीक है, कूट भाषा में अपने को उत्तर देना है। देखिए, महासागरीय धाराएं महासागर में जल का मंद भूपृष्ठ संचलन होती है। महासागर धाराएं मुख्यतः सनातन पवनों द्वारा चलायमान होती है। महासागर धाराएं पृथ्वी का ताप बनाए रखने में सहायक होती है। महासागर धाराएं महासागर स्वरूपण द्वारा प्रभावित होती है। दोस्तों कौन से वक्तव्य इसमें सही है? तो इसमें चारों वक्तव्य सही है। यहाँ पर बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, कोलोन बंदरगाह स्थित है। कोलोन बंदरगाह कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये पनामा में स्थित है कोलोन बंदरगाह। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अरब सागर के समुद्री तूफान प्राय किस समय उत्पन्न होते हैं? अरब सागर के समुद्री तूफान प्राय किस समय उत्पन्न होते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा ये दोस्तों अप्रैल से जून तक दोस्तों ये उत्पन्न होते हैं। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, भूकंपीय तरंगों के कारण आपदा का नाम, भूकंपीय तरंगों के कारण आपदा का नाम दोस्तों क्या है? तो वो है सुनामी। तो राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर सुनामी। आगे देखिए, सर्वप्रथम समाजवाद शब्द का प्रयोग किसने किया? सर्वप्रथम समाजवाद शब्द का प्रयोग किसने किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है रॉबर्ट ओवेन ने। रॉबर्ट ओवेन ने दोस्तों समाजवाद शब्द का प्रयोग किया। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। अड़सठ नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, नात्सीवाद का उदय किस देश में हुआ? नात्सीवाद का उदय किस देश में हुआ? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ये जर्मनी में हुआ दोस्तों नात्सीवाद का उदय। इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, अमेरिकी संविधान की प्रमुख विशेषताएं हैं। अमेरिकी संविधान की प्रमुख विशेषताएं हैं तो वो कौन सी है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों गणतंत्रीय संविधान, अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली, दोहरी नागरिकता। इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, इकहत्तर नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी एक झील तंजानिया व युगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है? निम्नलिखित में से कौन सी एक झील तंजानिया व युगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों विक्टोरिया। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा विक्टोरिया झील। ठीक है, आगे देखिए, भारत में पूर्व प्रस्तर युग में अधिकांश औजार बने थे। भारत में पूर्व प्रस्तर युग में अधिकांश औजार बने थे। तो दोस्तों ये औजार है वो किसके बने थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए यहाँ पर स्फटिक के बने थे दोस्तों ये, ठीक है, स्फटिक के बने थे। राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी संरचना भारत के नक्शे पर यानी कि सबसे उत्तर में है? बताइए कौन सी संरचना भारत के नक्शे पर सबसे उत्तर में है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मालवा पठार। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा मालवा पठार। आगे देखिए, मोट की मस्जिद का निर्माण किसके शासनकाल के दौरान किया गया था? मोट की मस्जिद का निर्माण किसके शासनकाल के दौरान किया गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सिकंदर लोदी के शासनकाल के दौरान किया गया था। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सिकंदर लोदी। आगे देखिए, रजिया सुल्तान को किस वर्ष गद्दी से हटाया था? रजिया सुल्तान को किस वर्ष गद्दी से हटाया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा बारह सौ चालीस ईस्वी में रजिया सुल्तान को दोस्तों गद्दी से हटा दिया था। दोस्तों रजिया सुल्तान है ये 1236 से 1240 तक दिल्ली सल्तनत पर इन्होंने शासन किया था। राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही, ठीक है। आगे देखिए पिचहत्तर नंबर का प्रश्न है। देखिए भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची में निम्नलिखित में से कौन संबंधित है? तो दोस्तों सातवीं अनुसूची में सूची संबंधित है, ठीक है। यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें दोस्तों देखिए सूची है, भाषाओं की सूची, राइट आंसर हो जाएगा, सॉरी आठवीं अनुसूची में है भाषाओं की सूची तो ठीक है। यहाँ पर जो सातवीं अनुसूची है ये दोस्तों प्रांतीय संघीय तथा उपनिष्ठ यानी कि अपशिष्ट सूची के विषय है। यहाँ पर यानी कि संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची से संबंधित है ये सातवीं अनुसूची, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए उष्ण कटिबंधीय आर्द्र सदाबहार वन पाए जाते हैं, उष्ण कटिबंधीय आर्द्र सदाबहार वन पाए जाते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें ये पाए जाते हैं प्रायद्वीपीय पठार पर। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सतहत्तर नंबर प्रश्न है इसमें देखिए सोन व नर्मदा नदियां निकलती है, सोन व नर्मदा नदियां निकलती है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ये अमरकंटक से निकलती है, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर अमरकंटक से निकलती है। आगे देखिए वेलकोंडा श्रेणी किस राज्य में स्थित है? वेलकोंडा श्रेणी किस राज्य में स्थित है? ये स्थित है दोस्तों आंध्र प्रदेश में। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आंध्र प्रदेश में। आगे देखिए 79 नंबर का प्रश्न है, निम्न में से कौन सी मिट्टी सर्वाधिक उपयुक्त होती है? निम्न में से कौन सी मिट्टी सर्वाधिक उपयुक्त होती है? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वह है दोस्तों जलोढ़ तथा चिकनी मिट्टी। जलोढ़ तथा चिकनी मिट्टी है ये सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी होती है। राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी नंबर ऑप्शन सही। आगे देखिए भारत में मताधिकार और निर्वाचित होने का अधिकार है, भारत में मताधिकार और निर्वाचित होने का अधिकार है तो वो कौन सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है विधिक अधिकार। यहाँ पर डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा विधिक अधिकार, ठीक है। इक्यासी नंबर प्रश्न है, कौन से संविधान संशोधन द्वारा संविधान की प्रस्तावना में संशोधन कर समाजवादी पंथ निरपेक्ष व अखंडता शब्द जोड़े गए? बताइए कौन से संविधान संशोधन द्वारा संविधान की प्रस्तावना में संशोधन कर समाजवादी पंथ निरपेक्ष व अखंडता शब्द जोड़े गए? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के माध्यम से ये शब्द जोड़े गए थे, ठीक है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए विश्व प्रसिद्ध मिसोन यानी कि माइसोन मंदिर समूह है दक्षिण पूर्व एशिया के किस प्राचीन राज्य की धरोहर है? तो दोस्तों बताइए किस प्राचीन राज्य की धरोहर है विश्व प्रसिद्ध मिसोन मंदिर समूह है, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है इसमें दोस्तों चंपा। यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, चंपा राज्य की धरोहर है ये, ठीक है।
तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें? वो है दोस्तों ये नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, वर्नाक्यूलर प्रेस अधिनियम किस वर्ष में पारित किया गया था? वर्नाक्यूलर प्रेस अधिनियम किस वर्ष में पारित किया गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ये दोस्तों 1878 में पारित किया गया था। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। यहाँ पर देखिए 84 नंबर का प्रश्न, छोटा नागपुर के पठार में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज नहीं पाया जाता है? छोटा नागपुर के पठार में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज नहीं पाया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें सोना। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सोना। आगे देखिए, मृदा अपरदन का निम्न में से कौन सा एक कारण नहीं है? मृदा अपरदन का निम्न में से कौन सा एक कारण नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों वनरोपण। वनरोपण है ये नहीं है, बाकी अतिचारण, बाढ़ और भूस्खलन ये तीनों है, ठीक है, भूस्खलन। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, अब ये पंद्रह प्रश्न शिक्षा मनोविज्ञान से संबंधित है। देखिए, शैशवावस्था की विशेषता नहीं है, तो कौन सी शैशवावस्था की विशेषता नहीं है? यहाँ पे देखिए, शारीरिक विकास की तीव्रता, दूसरों पर निर्भरता, मानसिक विकास में तीव्रता, ये तीनों दोस्तों शैशवावस्था की विशेषता है, लेकिन नैतिकता का होना ये विशेषता नहीं है। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, टोलमैन के सिद्धांत में अभिप्रेरक है। दोस्तों टोलमैन के सिद्धांत में अभिप्रेरक है, यह निर्धारित करता है कि प्राणी किस उद्दीपक पर ध्यान देगा। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, व्यक्तित्व मापन की अप्रक्षेपण विधियों का प्रकार निम्न में से है। व्यक्तित्व मापन की अप्रक्षेपण विधियों का प्रकार निम्न में से है। अपना इसमें बिल्कुल सही उत्तर क्या हो जाएगा वह है दोस्तों इसमें देखिए आत्मनिष्ठ विधियां, वस्तुनिष्ठ विधियां, मनोविश्लेषणात्मक विधियां। राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। 89 नंबर प्रश्न है, मनोविज्ञान को सर्वप्रथम विज्ञान का दर्जा दिलाने वाली विधि कौन सी है? मनोविज्ञान को सर्वप्रथम विज्ञान का दर्जा दिलाने वाली विधि कौन सी है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें प्रयोगात्मक। यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा प्रयोगात्मक। नब्बे नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, अभिप्रेरणा से तात्पर्य सीखने में रुचि उत्पन्न करने से है तथा यह सीखने का अधिकार है, यह परिभाषा किसकी है? दोस्तों यह परिभाषा किसकी है? तो यह क्रो एंड क्रो की है, यानी कि क्रो व क्रो की है। राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी नंबर ऑप्शन सही। आगे देखिए, निम्न में से कौन सी अभिवर्ती मापन की विधि है? अभिवर्ती मापन की विधि कौन सी है? तो राइट आंसर हो जाएगा देखिए यहाँ पे मुक्त प्रतिक्रिया, मुक्त राय, भूल सुधार। राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बानवे नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, संगम उपागम के अनुसार सृजनात्मकता में कौन से तत्व होते हैं? संगम उपागम के अनुसार सृजनात्मक सृजनात्मकता में कौन से तत्व होते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बौद्धिक क्षमता, ज्ञान, आंतरिक अभिप्रेरणा, तो तीनों होते हैं। राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 93 नंबर प्रश्न है, देखिए टीएटी निम्नांकित में से किसका समुच्चय है? तो दोस्तों बताइए दोस्तों। तो ये राइट आंसर हो जाएगा इसमें दोस्तों, इसमें देखिए तीस श्याम एवं श्वेत तस्वीरें एवं एक रिक्त कार्ड, ये अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा। बी नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें, ठीक है। आगे देखिए, निम्ना निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत है परिणामों द्वारा सीखने से संबंधित है? तो कौन सा सिद्धांत परिणामों द्वारा सीखने से संबंधित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों क्रिया प्रसूत अनुबंधन, क्रिया प्रसूत अनुबंधन। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए 96 नंबर का प्रश्न, 95 नंबर का प्रश्न है, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को शामिल करना, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को शामिल करना दोस्तों विद्यालयों पर भार बढ़ा देगा। राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए इसमें क्रियात्मक अनुसंधान में दोस्तों, क्रियात्मक अनुसंधान में क्रियात्मक क्रियात्मक उपकल्पनाओं का निर्माण समस्याओं के कारणों पर आधारित है। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, बालकों के मुक्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में निम्न में से किस पर ध्यान नहीं दिया गया है? तो किस पर ध्यान नहीं दिया गया है? तो दोस्तों ये ध्यान है, ये चौदह वर्ष के पश्चात की शिक्षा पर ध्यान है वो नहीं दिया गया है, क्योंकि छः से चौदह वर्ष को तो निःशुल्क शिक्षा का अधिकार दिया गया है, ठीक है। यहाँ पर चौदह वर्ष के पश्चात, यहाँ पर चौदह वर्ष के पश्चात की शिक्षा पर ध्यान नहीं दिया गया है। राइट आंसर इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, भोजन सामग्री को देखकर कुत्ते के मुंह में लार टपकने लगती है, लेकिन कुछ समय बाद केवल प्याले को देखकर ही लार टपकने लगती है। यह उदाहरण सीखने के किस नियम की व्याख्या है? यह उदाहरण के सीखने के किस नियम की व्याख्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा यह है दोस्तों इसमें साहचर्य परिवर्तन का नियम, साहचर्य परिवर्तन का नियम। डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, शिक्षा मनुष्य की असमताओं का, सॉरी यहाँ पर देखिए, शिक्षा मनुष्य की क्षमताओं का स्वाभाविक प्रगतिशील तथा विरोधहीन विकास है। यह परिभाषा किस मनोवैज्ञानिक की है? यह परिभाषा दोस्तों पेस्टोलॉजी की है। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, पेस्टोलॉजी की। आगे देखिए, निम्न निम्न में से कौन सा कथन है बुद्धि के बारे में सत्य नहीं है? तो कौन सा कथन बुद्धि के बारे में सत्य नहीं है? तो यहाँ पर देखिए, यह स्थायी एवं अपरिवर्तनशील विशेषता है, ठीक है। यह अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, बाकी तीनों सही है, ठीक है। तो दोस्तों ये मैंने आज आपको जो मॉडल पेपर है वो प्रयोगशाला सहायक भर्ती परीक्षा यानी कि lab assistant के लिए पंद्रह नंबर का मॉडल पेपर है वो कंप्लीट करवा दिया है। अगर आपने पिछले चौदह मॉडल पेपर नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा, प्रयोगशाला सहायक मॉडल पेपर के नाम से वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाकर पिछली मॉडल पेपरों का टेस्ट है वो अवश्य दें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।